बच्चों को हम अक्सर ब्लेम करते हैं कि क्लास में जो तुम्हें लेसन सिखाया गया था वो तुम भूल क्यों गए, लेकिन सोनम वांगचुक कहते हैं कि ना बच्चों को लेसन ऐसे सिखाओ कि वो बच्चों के लिए अनफॉरगेटेबल बन जाए, मतलब बच्चे चाह के भी उस लेसन को भूल ना पाए। देखो, अक्सर हम ये चीज़ें डिस्कस करते हैं कि हमारे एजुकेशन सिस्टम में ना चीज़ों को याद रखने पे बहुत फोकस किया जाता है। क्वालिटी एजुकेशन की हम बात करते हैं, लर्निंग आउटकम नहीं होती बच्चों में, एजुकेशन में इनरोलमेंट बढ़ गया है स्कूलों में। जबकि देखो डेवलप कंट्रीज में ना बहुत बार ज़बरदस्त इनोवेटिव टेक्निक्स का इस्तेमाल किया जाता है बच्चों को सिखाने के लिए, जैसे स्टोरी टेलिंग है। स्टोरी टेलिंग, अब एक चीज़ मैं आपसे पूछता हूँ, आपने ना बचपन में एनसीईआरटी पढ़ी होगी, ऑनेस्टली पूछिए अपने आप से, क्या टीचर ने जो एनसीईआरटीज उस समय आपको पढ़ाई थी वो कितनी याद आ पा रही है आपको? शायद बहुत कम, बहुत कम। टाइम भी हालांकि काफ़ी हो गया, लेकिन मुझे ना कुछ कुछ चीज़ें याद आती हैं। जैसे हिस्ट्री जब पढ़ रहे थे तो कुछ ऐसा राजा आता था जिसने अपने पिताजी को मार दिया गद्दी के लिए, तब क्लास में डिस्कशन होती थी तो टीचर बताते थे उस समय ऐसा ही चलता था, राजा पावर सब कुछ, मतलब कुछ कुछ इंसिडेंट ऐसे याद आते हैं। लेकिन ना एक चीज़ आप देखोगे, जो चीज़ें स्टोरी की फॉर्म में पढ़ाई गई थी ना वो चीज़ें ज़्यादा याद आती हैं। जिन चीज़ों पे कोई ग्रुप एक्टिविटी हुई हो ना वो चीज़ें ज़्यादा याद आती हैं। जिन चीज़ों से संबंधित एक्सपेरिमेंट हुए हैं ना वो चीज़ें ज़्यादा याद आती हैं। तो टीचर्स को ना इस प्रकार की टेक्निक्स अपना के, जैसे स्टोरी टेलिंग है, रियल लाइफ एक्सपीरियंस है जहां पे एक्सपेरिमेंट्स करवाए जाते हैं, डेली लाइफ से संबंधित एग्जाम्पल दिए जाते हैं परसेंटेज मैथ पढ़ाते वक्त, तो वो चीज़ें बच्चों को ज़्यादा याद रहती हैं, वो ज़्यादा कनेक्ट कर पाते हैं। कई बार इवन मैं भी स्टोरी बना के आपको बताता हूं, आपने देखा होगा, जिससे कि आप याद रख सको चीज़ों को आसानी से, आपको याद रखने की जरूरत ही ना पड़े। अगर सीधा मैं आपको बिल्कुल सिर्फ फैक्ट फैक्ट बताऊंगा तो वो आप भूल जाओगे, लेकिन उन्हीं फैक्ट्स को अगर स्टोरी की फॉर्म में बताऊंगा कि देखो पहले ऐसा होता था, सिचुएशन इतनी खराब थी, लेकिन फिर सरकार सख्ते में आई कि हाँ एक्शन लेना जरूरी है, तो ये स्टोरी मैं आपको बताऊंगा ना, तो फिर आप उस स्टोरी की फॉर्म में फैक्ट्स को भी याद रख सकोगे। आज की डेट है 21 फरवरी 2024। आज तीन इश्यूज एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट हैं, तीनों The Hindu के हैं। सबसे पहले आर्टिकल डिस्कस करेंगे Cervical Cancer से संबंधित। पूनम पांडे ने ड्रामा किया था कि उनकी डेथ हो गई Cervical Cancer की वजह से, लेकिन अवेयरनेस तो आई है उसके बाद में, हालांकि सिर्फ उस घटना से नहीं। Cervical Cancer की वजह से एक साल में 70,000 महिलाओं की डेथ हो जाती है और most easily detectable preventer, preventable cancers में से एक है। डिटेल से इस इशू को डिस्कस करेंगे। दूसरा आर्टिकल फिर यहां पे डिस्कस करेंगे पंचायत से संबंधित। फिर तीसरा आर्टिकल यहां पे Deemed Forests से संबंधित। Deemed Forests क्या है, सुप्रीम कोर्ट का क्या ऑर्डर आया है, डिटेल से जानेंगे। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल Panchayats को इंपावर करने से संबंधित है। आप देखो जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो।
देखो, हमारे देश में ना सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ऑलमोस्ट तीस साल पहले आए थे। मकसद इन अमेंडमेंट्स को लाने का यह था, गांधी जी का जो सपना था ना कि विलेजेस यानी गांव अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट हो, गांधी जी के सपने को साकार करना यह मकसद था इन दोनों अमेंडमेंट्स को लाने का। मैं आपको एग्जांपल भी देता हूं कि विलेजेस जो है ना वो स्टेट्स या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड ना करें अपना खर्चा चलाने के लिए, खुद से वो रेवेन्यू जनरेट करें, खुद से डेवलपमेंट लेके आए, उनके पास में पावर्स हों, ये सोचा गया था। और बाद में देखो 2004 में ना अलग से एक मिनिस्ट्री भी बनी, मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज। मकसद था रूरल लोकल गवर्नमेंट को मजबूत बनाना। अगर देखो 30 साल बाद हम अगर एनालाइज करें कि क्या वास्तव में ऐसा हो पाया, आज के समय में क्या Panchayats वाकई उतनी इंडिपेंडेंट होकर काम कर रही हैं जितना कि सोचा गया था? देखो इसका आंसर है नो। वैसे संविधान में ना प्रॉपर इस चीज की व्यवस्था की गई थी, बताया गया इन अमेंडमेंट्स के थ्रू कि लोकल बॉडीज को यानी Panchayats को कौन-कौन सी पावर्स दी जाएंगी। बट देखो कुछ राज्यों ने तो पंचायत को पावर दी है, लेकिन कुछ राज्य ऐसे हैं जिन्होंने Panchayats को पावर दी ही नहीं है, बहुत ज्यादा नाम मात्र की पावर्स दी गई हैं Panchayats को। ये जो सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट हुई थी ना, इनमें यह भी बताया गया कि Panchayats को पैसा कहां से मिलेगा। कहां से मिलेगा? देखो एक तो वो खुद से अपना रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं, खुद से मतलब टैक्स लगा के, जैसे स्टाम्प ड्यूटी पे टैक्स लगा दिया, प्रॉपर्टी पे टैक्स लगा दिया, वाटर पे टैक्स लगा दिया, स्ट्रीट लाइट पे टैक्स लगा दिया, इस प्रकार के टैक्सेस लगा के पंचायत खुद का रेवेन्यू इकट्ठा कर सकती है। इसके अलावा non tax revenue, panchayat non tax revenue कैसे इकट्ठा कर सकती है? जैसे देखो वहां पे ना कोई टूरिज्म का प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दिया और एंट्री फीस लगा दी पचास रुपए। देखो मैं मेघालय गया था ना, मेघालय में क्या है, काफी सारे वाटरफॉल हैं वहां पे, चेरापूंजी के आसपास। सारे जो वाटरफॉल है ना वो पंचायत द्वारा ऑपरेटेड हैं। लोकल जो पंचायत है ना, गांव वाले हैं, उन्होंने खुद से व्यवस्था करके वाटरफॉल को देखने के लिए एक एंट्री फीस लगा रखी है और एंट्री फीस से जो भी पैसा इकट्ठा होता है वो गांव की डेवलपमेंट के लिए खर्च करते हैं। सेम सिस्टम आपको देखने को मिलेगा बाली में भी, इंडोनेशिया में। वहां पे भी लोकल लेवल पे जो पंचायत है ना वो खुद से टूरिज्म को रेगुलेट करती है और जो टूरिज्म से पैसा मिलता है यानी एंट्री फीस मिलती है देखने की वाटरफॉल वगैरह, फिर वो खुद गांव वाले यूज करते हैं उसका डेवलपमेंट के लिए। तो अब जैसे हरियाणा है, हरियाणा पंजाब के जो गांव है ना, लोकल लेवल पे कोई सोलर प्रोजेक्ट है, कोई टूरिज्म संबंधित प्रोजेक्ट है, कोई वेंचर है, मतलब रूरल हाट लगा दी, मार्केट लगवा दी और वहां पे जो दुकानें लगेंगी उनसे बीस बीस रुपए ले लिए। तो इस प्रकार से खुद से इनिशिएटिव लिए जा सकते हैं Panchayats के द्वारा, जिससे उनको फीस मिले, जिससे उनको रेंट मिले।
ये दूसरा एग्जाम्पल है जहां से पंचायत पैसा इकट्ठा कर सकती हैं, एक तो टैक्स लगा के जैसे प्रॉपर्टी टैक्स, वाटर टैक्स, और दूसरा ये फीस और रेंट इकट्ठा करके। इसके अलावा ये भी प्रोविजन किया गया सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट में कि स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से ग्रांट मिलेगी और सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से ग्रांट मिलेगी। लेकिन देखो दिक्कत की बात पता क्या है, अब सारे सोर्सेज तो आपने जान लिए कहां से पंचायत को पैसा मिल सकता है, लेकिन ना वो खुद से रेवेन्यू जनरेट करते हैं सिर्फ एक परसेंट, टैक्स वगैरह लगाते नहीं है पंचायत। क्यों नहीं लगाते? अब देखो जो सरपंच होता है ना वो डरता है कि यार मैंने अगर टैक्स लगा दिया प्रॉपर्टी पे तो मेरी पॉपुलैरिटी जो है वो डाउन हो जाएगी और मैं तो अगला इलेक्शन नहीं जीत सकूंगा। और हमारे देश में ना थोड़ा फ्रीबीज का कल्चर चलता भी ज्यादा है, मतलब ये बात कड़वी है लेकिन हम सब कहीं ना कहीं देखो फ्री में ज्यादा विश्वास करते हैं। तो लोगों को भी एजुकेट करने की आवश्यकता है, लीडर्स को भी एजुकेट करने की आवश्यकता है कि भैया टैक्स बिल्कुल मामूली सा भी आप दोगे तो वो आपके लिए ही यूज होगा, पंचायत लेवल पे उसका इस्तेमाल होगा, पूरे गांव की डेवलपमेंट के लिए इसका इस्तेमाल होगा। अगर सेंसिटाइज किया जाए ना लोकल लोगों को भी और लीडर्स को भी, तो फिर पंचायत सेल्फ सफिशिएंट होने की दिशा में आगे बढ़ेंगी। ये पूरा डेटा आप देखिए, पंचायत ना सिर्फ एक परसेंट रेवेन्यू इकट्ठा करती है टैक्सेस से। पांच फरवरी को हमने जो आर्टिकल डिस्कस किया था वहां पर भी ये पॉइंट हमने जाना था। अस्सी परसेंट रेवेन्यू आता है पंचायत को, मतलब ग्रांट की फॉर्म में आता है सेंट्रल गवर्नमेंट से, और बाकी पंद्रह परसेंट आता है स्टेट गवर्नमेंट से। इसके बाद राइटर में यह बोला जाता है, देखो पिछले कुछ सालों में ना फाइनेंस कमीशन से जो ग्रांट मिल रही है ना पंचायत को, वो बढ़ती जा रही है, वो ग्रांट बढ़ रही है। जैसे एग्जांपल भी दिया जाता है, टेंथ फाइनेंस कमीशन ने four three eight zero crore rupees allocate किए Panchayats को, फिर नेक्स्ट फाइनेंस कमीशन ने एट थाउजेंड करोड़, और फोर्टीन्थ और फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन ने तो बहुत ज्यादा रुपीस एलोकेट किए Panchayats के लिए, दो लाख करोड़, दो लाख अस्सी हजार करोड़। तो जब इतना ज्यादा एलोकेशन सेंट्रल फाइनेंस कमीशन से हो रहा है ना, तो Panchayats भी एक प्रकार से ना कॉम्प्लेसेंट हो गई हैं कि यार पैसा मिल तो रहा है सेंटर से स्टेट से, तो हम क्या ही जनरेट करें। लेकिन देखो ये सस्टेनेबल नहीं है। फिर फायदा क्या सेवेंटी थर्ड सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट लाने का? तो खुद से रेवेन्यू जब तक पंचायत नहीं जनरेट करेगी ना, पूरी तरह से डिपेंड रहेगी सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर, स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर, और अपने हिसाब से डेवलपमेंट नहीं ला पाएंगे पंचायत वाले। ये पैसा देते हैं ना सेंट्रल गवर्नमेंट वाले, स्टेट गवर्नमेंट वाले, प्रोजेक्ट्स भी फिर अपने हिसाब से इंप्लीमेंट करवाते हैं, ये इंप्लीमेंट करो वो इंप्लीमेंट करो। पंचायत खुद से रेवेन्यू जनरेट करती है तो ज्यादा ऑटोनॉमी होती है उनके पास में डेवलपमेंट लाने की।
तो इसलिए राइटर ये सजेस्ट करते हैं, देखो Panchayats को ना इनिशिएटिव लेने चाहिए रेवेन्यू डेवलप करने के लिए, पूरी ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए कि कहां से कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ, कितना कहां पे पैसा लगाया गया, सारी चीजें, बजट बने पंचायत लेवल पे, लोगों का पार्टिसिपेशन होना चाहिए। ये सब जब चीजें होने लगेंगी ना, वो सही मायने में आप कह सकते हो पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी होगी। ये एग्जाम्पल है जब सच में लोग इंपावर्ड होंगे, रूट लेवल पे लीडरशिप इमर्ज होके आएगी जब ये सब चीजें होंगी। मुझे ना एक पॉइंट याद आया, एक आर्टिकल हमने डिस्कस किया था चार पांच दिन पहले, बिग डीप इंडस्ट्रियलाइजेशन से संबंधित, कि चाइना में गांव-गांव लेवल पे फैक्ट्रीज खुली, इंडस्ट्रीज खुली, इंडिया में नहीं हो पाया। तो राइटर रीजन बता रहे थे कि इंडिया में ना मास लेवल पे क्वालिटी एजुकेशन नहीं आई ग्रास रूट लेवल पे, जबकि चाइना में यह आ पाई। इंडिया में ग्रास रूट लेवल पे क्वालिटी एजुकेशन आएगी ना मास लेवल पे, तब फिर गांव लेवल पर भी फैक्ट्रीज ओपन होने लगेंगी, तब फिर डीप इंडस्ट्रियलाइजेशन आएगा बड़े लेवल पे। ऐसा नहीं कि कुछ ही रीजन में, कुछ ही सेक्टर्स में फैक्ट्रीज खुली, इंडस्ट्रीज खुली और बाकी छूट गए। खैर ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया Panchayats को इंपावर करने से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो, Cervical Cancer से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड में इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। कुछ दिनों पहले पूनम पांडे की Cervical Cancer से डेथ की खबर आई। बाद में पता लगा ये फेक थी। इन्होंने बोला कि मैं तो अवेयरनेस फैलाना चाहती थी Cervical Cancer के बारे में, इसलिए मैंने अपनी मौत की झूठी खबर फैलाई। फिर देखो इस साल की बजट स्पीच में हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने Cervical Cancer के लिए वैक्सीनेशन की बात कही, जो कि नए सरकार के गठन पे स्टार्ट की जाएगी। आर्टिकल में कहा जाता है सरकार की जो अप्रोच है ना, सही डायरेक्शन में सही स्टेप है, लेकिन सफिशिएंट स्टेप नहीं है। तो हम पहले तो ना बेसिक समझ लेते हैं Cervical Cancer होता क्या है। कैंसर का क्या मतलब होता है? देखो कैंसर का सिंपल मतलब होता है uncontrolled growth of body cells in particular area. मतलब शरीर के किसी पार्ट में ना बॉडी सेल्स की ग्रोथ बहुत ज्यादा होनी स्टार्ट हो जाती है, कंट्रोल में नहीं होती, अनकंट्रोल्ड ग्रोथ हो जाती है बॉडी सेल्स की। तो Cervical Cancer में क्या होता है, महिलाओं में होता है ये, यूटेरस और वेजाइना के बीच का ये जो पार्ट होता है ना, सर्विक्स वाला एरिया, यहां पे सेल्स की अनकंट्रोल्ड ग्रोथ होना स्टार्ट हो जाती है और यही है Cervical Cancer. देखो Cervical Cancer के बारे में आपको ना ये जान के हैरानी होगी, most easily detectable and preventable cancers में से एक है। ऐसा कैंसर जिसको रिलेटिवली ज़्यादा आसानी से डिटेक्ट किया जा सकता है, ज़्यादा आसानी से प्रिवेंट किया जा सकता है और इवन इलाज भी ज़्यादा आसानी से रिलेटिवली हो सकता है Cervical Cancer का। लेकिन बावजूद इसके महिलाओं में जो कैंसर रिलेटेड डेथ्स होती है ना, सेकंड हाईएस्ट जो नंबर है वो Cervical Cancer का ही है। महिलाओं में कैंसर रिलेटेड डेथ्स में दूसरे नंबर पे है Cervical Cancer. तो क्वेश्चन यही उठता है, जब इतना आसानी से इसे डिटेक्ट और प्रिवेंट किया जा सकता है, ट्रीट किया जा सकता है, फिर भी हर साल सत्तर हजार महिलाओं की डेथ कैसे हो जाती है Cervical Cancer की वजह से? तो सबसे पहले तो हम रीजन जानते हैं Cervical Cancer होता क्यों है। ये सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं जिसकी वजह से Cervical Cancer का रिस्क रहता है। जल्दी एज में शादी हो गई, यंग एज में सेक्सुअली एक्टिव हो जाना, मल्टीपल सेक्स पार्टनर्स का होना, प्राइवेट पार्ट्स में हाइजीन ना बरतना, smoking, multiple pregnancies, immune system का वीक होना और ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स का लेना, ये रिस्क फैक्टर्स हैं। कोई जरूरी नहीं इनसे होता ही है, रिस्क होता है, समझे? अब देखो एक चीज आपको बताता हूं, Cervical Cancer को ना डिटेक्ट करना क्यों आसान है। एक टेस्ट होता है जिसे आर्टिकल में भी बताया गया है, ये VIA and Willi test. ये दोनों जो टेस्ट है ना, ये विजुअल स्क्रीनिंग के टेस्ट हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर जो VIA test है ना, इस टेस्ट में डाइल्यूटेड विनेगर यानी एसिटिक एसिड जो है ना, ये अप्लाई किया जाता है सर्विक्स एरिया में कॉटन स्वैब की सहायता से, और एक मिनट के बाद सर्विक्स को एग्जामिन किया जाता है बिल्कुल नेक्ड आई से, नंगी आंखों से, बस लाइट होनी चाहिए। एसिटिक एसिड लगाने के बाद में सर्विक्स एरिया में जो सेल्स है ना, जो एबनॉर्मल प्री कैंसरस सेल हैं, उनका कलर वाइट हो जाता है। कलर वाइट हो गया, इसका मतलब अब फर्दर टेस्टिंग की आवश्यकता है। उसी प्रकार से विली टेस्ट में ना लुगोल आयोडीन ये अप्लाई किया जाता है और फिर चेंजेस आते हैं, पता लग जाता है कि हाँ फर्दर टेस्टिंग की आवश्यकता है। इसके बाद एक और चीज, एक और खास बात ध्यान से सुनिएगा। जब पता लग गया कि हाँ कैंसर हो सकता है, कैंसर होने वाला है, इन दोनों टेस्ट से, VIA test से और विली टेस्ट से, तो देखो कैंसर को रिमूव करना भी उतना मुश्किल नहीं है। क्रायोथेरेपी एक मेथड है जिसकी सहायता से जो प्री कैंसरस सेल्स है ना, उनको तीन से पांच मिनट के बीच में रिमूव भी किया जा सकता है। लोकल एनेस्थीसिया दिया जाता है इस एरिया में और कैंसरस जो सेल्स है ना, प्री कैंसरस सेल्स, उनको फ्रीज कर दिया जाता है और फिर रिमूव कर दिया जाता है। तो ये जो मेथड है ना क्रायोथेरेपी, सिर्फ तीन से लेकर पांच मिनट के बीच का मेथड है। तो बात वही है, जब देखो इतना आसान है सर्विक्स, Cervical Cancer को प्रिवेंट करना, आइडेंटिफाई करना और ट्रीट करना, तो ये टोटली अनएक्सेप्टेबल है कि फिर भी एक साल में इतनी महिलाओं की डेथ हो जाती है Cervical Cancer की वजह से। क्यों हो जाती है मैं आपको बताता हूं। देखो, सबसे पहली बात, जो, जो मैंने आपको रिस्क फैक्टर्स बताए ना, अब उसमें से कुछ फैक्टर्स ऐसे हैं जैसे हैविंग मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स, तो ना Cervical Cancer के साथ में ना एक स्टिग्मा अटैच है कि बाकियों को पता लगेगा ना तो समाज ये सोचने लगेगा कि इस लड़की में ना कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है, उसने अर्ली एज में सेक्स किया या फिर मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स हैं, तो इस वजह से उसको Cervical Cancer हुआ है। तो स्टिग्मा अटैच है तो कई बार महिलाएं बताती नहीं हैं, अवेयरनेस की कमी है बहुत ज्यादा, ये सबसे बड़ी दिक्कत है। डेटा भी दिया जाता है आर्टिकल में, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार 99% जो Cervical Cancer के केसेस हैं ना, वो देखो एचपीवी यानी ह्यूमन पपिलोमा वायरस से इंफेक्शन से लिंक्ड होते हैं 99% केसेस, और ये वायरस जो है सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से ट्रांसमिट होता है, समझे। तो इसके बाद ना राइटर ये बोलते हैं, देखो सरकार ने जो स्कीम अनाउंस की है ना, मतलब वैक्सीनेशन की बात कही है नई सरकार के गठन के बाद कि 9 से 14 साल की बच्चियों को टीका लगेगा, वैक्सीनेशन होगी ताकि Cervical Cancer को प्रिवेंट किया जा सके, रिस्क को कम से कम किया जा सके। राइटर कहते हैं देखो ये तो अच्छी बात है, लेकिन ना आपको ओवरऑल सॉल्यूशन निकालना होगा। ओवरऑल सॉल्यूशन मतलब इन बच्चियों को वैक्सीनेशन होगा वो तो बहुत ही बढ़िया है, लेकिन और ज्यादा महिलाएं जो इस एज ग्रुप में नहीं आती, जो अब जिनकी अभी स्क्रीनिंग जरूरी है, उसके लिए सरकार क्यों नहीं कुछ कर रही है, जबकि स्क्रीनिंग तो देखो इतनी ईजी है। तो कम से कम बाकी जो महिलाएं हैं उनकी भी तो स्क्रीनिंग होनी चाहिए ना। क्या उनको अभी Cervical Cancer का रिस्क है या नहीं है? एक साल में जब सत्तर हजार लोगों की जान जाती है तो प्रॉपर स्क्रीनिंग होगी तो फिर कितने महिलाओं की जान बचाई जा सकती है, आप ये देखिए। राइटर यही बोलते हैं कि गांव लेवल पे ना आप डॉक्टर्स को नहीं भेजते, हर गांव में नहीं भेज सकते, तो कम से कम जो नर्सिस हैं गांव-गांव लेवल पे प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स में, दूसरी हेल्थ वर्कर्स हैं, उनको ट्रेन किया जाए कि वो ये टेस्ट परफॉर्म करें वीआईए और विली, और उनको बल्कि ये जो मेथड हमने जाना अभी क्रायोथेरेपी वाला, वो मेथड भी सिखाया जा सकता है, ट्रेन किया जा सकता है उनको। तो ये सब चीजें करेंगे तो बहुत लोगों की जान बचाई जा सकती है Cervical Cancer की वजह से जिनकी डेथ हो जाती है। लास्ट में राइटर बोलती हैं देखो जब हेल्थ की बात हमारे मन में आती है ना, तो सिर्फ हम फिजिकल हेल्थ की बात नहीं करते, उसमें मेंटल हेल्थ, फिजिकल हेल्थ, हर तरह की हेल्थ आती है। उसी प्रकार से आप किसी डिजीज को ठीक करने निकले हो तो ओवरऑल अप्रोच अपनाओ, आप आधी अधूरी अप्रोच मत अपनाओ। तो ये पूरा आर्टिकल हमने समझा।
Cervical cancer से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल Deemed Forests से संबंधित है। आप देखो जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो 1980 में ना एक एक्ट आया था, इंडियाज फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980। इस एक्ट का मकसद जानते हो क्या था? बहुत सारे फॉरेस्ट को ना, बहुत सारे फॉरेस्ट को नॉन फॉरेस्ट्री यूज के लिए डाइवर्ट किया जा रहा था। नॉन फॉरेस्ट्री यूज जैसे देखो ये जंगल है, जंगल का इतना हिस्सा जो है ये एलोकेट कर दिया कि यहां पे फैक्ट्री स्टैब्लिश कर लो, पेड़ काट के जंगल खत्म करके कोई दिक्कत नहीं है। तो फैक्ट्री स्टैब्लिश करना क्या है? नॉन फॉरेस्ट्री यूज है। तो 1980 से पहले ना बहुत सारे एरियाज को नॉन फॉरेस्ट्री यूज के लिए डाइवर्ट किया जा रहा था। तो इस चीज को रोकने के लिए ये एक्ट आया 1980 में, इंडियाज फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980। और इसका फायदा भी हुआ। फायदा जानते हो कैसा हुआ? 1951 से लेकर 75 के बीच में एक तरफ देखो 4 million hectare of forest land, 4 million कितना हो गया? 40 लाख। 40 lakh hectare forest land divert किया गया नॉन फॉरेस्ट यूज के लिए 51 से लेकर 75 के बीच में। लेकिन ये एक्ट आने के बाद में, ये एक्ट आने के बाद में यानी 81 से लेकर 2022 के बीच में सिर्फ वन टेंथ यानी 22,000 हेक्टेयर जो फॉरेस्ट लैंड है ना वो डाइवर्ट किया गया है नॉन फॉरेस्ट्री यूज के लिए, फैक्ट्री इत्यादि इस्टेब्लिश करने के लिए। मतलब इस एक्ट का फायदा हुआ है सीधा सीधा। लेकिन इस एक्ट में ना एक कमी थी। कमी ये थी, इस एक्ट के अनुसार फॉरेस्ट एरिया सिर्फ वही है जिसको सरकार के रिकॉर्ड में फॉरेस्ट माना गया है। समझ गए? मतलब सरकार के रिकॉर्ड में जो फॉरेस्ट एरिया है ना वही फॉरेस्ट माना गया है इस एक्ट में। लेकिन आपको पता है फॉरेस्ट ऐसा भी तो होता है जो सरकारी रिकॉर्ड में नहीं है लेकिन है पूरी तरह से फॉरेस्ट। समझ गए? मतलब डिक्शनरी में जो फॉरेस्ट की डेफिनेशन है ना, उस डेफिनेशन पे कोई एरिया पूरी तरह से खरा उतरता है, जंगल है सीधा सीधा, लेकिन बस गवर्नमेंट रिकॉर्ड में दर्ज नहीं है कि ये फॉरेस्ट एरिया है, तो उसको फॉरेस्ट नहीं माना गया था 1980 के एक्ट में। लेकिन देखो 1996 में ना सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट आती है, गोदावर, क्या नाम है ये, गोदावर्मन केस में। इस जजमेंट में ना सुप्रीम कोर्ट फॉरेस्ट का ना एक्सपेंडेड व्यू लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट कहते हैं कि भैया फॉरेस्ट फॉरेस्ट है, चाहे वो सरकारी रिकॉर्ड्स में दर्ज है या नहीं है, इवन वो फॉरेस्ट जो सरकारी रिकॉर्ड में दर्ज नहीं है उसकी प्रोटेक्शन भी की जाएगी इस एक्ट के अनुसार। ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आ गई 1996 में।
ऐसे फॉरेस्ट को ना आप Deemed Forests कह सकते हो। Deemed Forests मतलब वो फॉरेस्ट हैं जो वैसे सरकारी रिकॉर्ड में नहीं है लेकिन है फॉरेस्ट, तो ऐसे फॉरेस्ट को कह सकते हो आप Deemed Forests. तो इस जजमेंट के बाद में ना सुप्रीम कोर्ट ने ना स्टेट्स को ये बोला कि भैया आप अपने अपने राज्य में ना एक्सपर्ट कमेटी गठित कीजिए, एक्सपर्ट कमेटी गठित कीजिए ये पता लगाने के लिए कि आपके राज्य में ना कितना Deemed Forests है, मतलब कितना ऐसा फॉरेस्ट एरिया है जो आपके रिकॉर्ड में नहीं है लेकिन है फॉरेस्ट वहां पे। लेकिन देखो जजमेंट आने के 28 सालों बाद अभी भी चंद मुट्ठी भर स्टेट ऐसे हैं जिन्होंने इस प्रकार की कमेटी गठित की थी और ज़्यादातर राज्यों ने पता ही नहीं लगाया कि हमारे राज्य में Deemed Forests का एरिया कितना है। यहां तक आपको कहानी समझ में आ गई। पिछले साल सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया, 1980 के एक्ट को ना अमेंड करने की कोशिश की और कर भी दिया, मतलब बिल पास हो चुका है। Supreme court forest conservation act लेके आया, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 2023, जो कि 1980 के एक्ट को अमेंड करता है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी अमेंडमेंट में सुप्रीम कोर्ट की ना 1996 की जजमेंट को नलीफाई कर दिया। सुप्रीम, सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने नए अमेंडमेंट एक्ट में यह बोला कि भैया फॉरेस्ट सिर्फ वही मानेंगे जो कि सरकारी रिकॉर्ड में दर्ज है और बाकी फॉरेस्ट एरिया पे ये एक्ट लागू नहीं होगा। अब बड़ा कंसर्न आया कि नागालैंड जैसे राज्यों में, नॉर्थ ईस्ट के कई राज्यों में ज्यादातर फॉरेस्ट है ही ऐसा जो सरकारी रिकॉर्ड में फॉरेस्ट नहीं है, लेकिन वहां पे घने जंगल हैं, फिर उनको तो काट दिया जाएगा क्योंकि वो सरकारी रिकॉर्ड में फॉरेस्ट नहीं है। तो इसलिए ना सुप्रीम कोर्ट में ना सेंट्रल गवर्नमेंट के नए एक्ट के अगेंस्ट पिटीशंस फाइल की गई कि भैया ये तो नाश मार देंगे सब, क्योंकि नए एक्ट के अनुसार तो फॉरेस्ट सिर्फ वही है जो सरकारी रिकॉर्ड में है। हालांकि सेंट्रल गवर्नमेंट का भी अपना तर्क है। सेंट्रल गवर्नमेंट का यह कहना है कि अगर देखो आप सरकारी रिकॉर्ड से बाहर भी एरिया को फॉरेस्ट मानने लगते हो ना, तो फिर ना जो प्राइवेट लोग हैं ना, मतलब कोई भी इंडिविजुअल, वो प्लांटेशन नहीं करता इस डर से कि कहीं मेरे प्लांटेशन के एरिया को फॉरेस्ट ना मान लिया जाए। वो बागवानी नहीं करता, बगीचा नहीं उगाता, क्योंकि उसको डर लगता है कि मैं, मैंने बगीचा खड़ा किया, मैंने प्लांटेशन की, कल को सरकार इसे फॉरेस्ट मानना स्टार्ट कर देगी, मैं तो मारा जाऊंगा, क्योंकि मेरी जमीन पे मैंने प्लांटेशन किया, अब मैं उसको काट नहीं सकता, मैं जाऊंगा कहां पे। तो लोग डरते हैं इसी वजह से। तो सेंट्रल गवर्नमेंट का तर्क यह है कि लोग डरने लगे हैं प्लांटेशन से इस प्रोविजन की वजह से कि फॉरेस्ट का मतलब फॉरेस्ट है, चाहे वो गवर्नमेंट रिकॉर्ड में हो या ना हो। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने यह भी बोला कि भैया हमारा लक्ष्य ये है कि हमें जल्द से जल्द 2.5 बिलियन टन से लेकर 3 बिलियन टन के बीच में कार्बन सिंक इस्टाब्लिश करना है, ताकि कार्बन को एब्जॉर्ब किया जा सके। और ये प्राइवेट पार्टिसिपेशन के बिना संभव नहीं है। हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा इंडिविजुअल्स जो हैं वो प्लांटेशन करें, वो अपना बगीचा उगाएं।
लेकिन अगर आप उसे फॉरेस्ट मान लोगे तो फिर वो उगाएंगे क्यों, उनके लिए तो डर है फिर। तो ये सोच समझ के हम अमेंडमेंट लेके आए हैं 1980 के एक्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट की बात भी सुनी और दूसरी जो पिटिशंस हैं, पिटिशनर के आर्ग्यूमेंट है, उनको भी सुना। तो सुप्रीम कोर्ट ने सबसे पहले तो विभिन्न राज्यों को यह बोला कम से कम आप पता तो बत-, लगाओ यार कितना है ऐसा ये डीम्ड फॉरेस्ट। सुप्रीम कोर्ट ने रा-, राज्यों को अप्रैल तक का टाइम दिया है कि आप अप्रैल से पहले ये पता लगाओ कि आप, आप, आपके राज्य में डीम्ड फॉरेस्ट है कितना। मतलब ऐसा फॉरेस्ट जो सरकारी रिकॉर्ड में नहीं है लेकिन वहां पे फॉरेस्ट है। डीम्ड फॉरेस्ट का एरिया पता लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने अब आदेश दिया है विभिन्न राज्यों को, और जिसके बाद फिर फाइनल जजमेंट आएगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से ये जो अमेंडमेंट लाया गया है 1980 के एक्ट में ये सही है या गलत है। तो राइटर कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ने अच्छी कोशिश की है और सही डायरेक्शन में सुप्रीम कोर्ट जा रही है। कंक्लूजन में यही चीज आती है कि ग्रोथ और इकोलॉजी के बीच में बैलेंस इस्टेब्लिश करना जरूरी है। चलते हैं आगे। इसके बाद क्वेश्चंस देख लीजिए जो आपको आज अटेम्प्ट करने हैं। देखो पंचायती राज तो यूपीएससी का one of the favourite topic है। 2018 में क्वेश्चन पूछा, 22 में, 15 में भी। तो इनमें से एक क्वेश्चन आप जरूर अटेम्प्ट कीजिए, 2022 वाला कीजिए, रिसेंट वाला। और ये Cervical Cancer से संबंधित क्वेश्चन है जो आपको अटेम्प्ट करना है। दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको 250 वर्ड्स में देना है। प्री से संबंधित क्वेश्चंस जो यूपीएससी ने पंचायती राज से संबंधित पूछे हैं, 2017 में पूछा, local self government can be best explained as an exercise. इसका आंसर क्या है सोचिए। फंडामेंटल ऑब्जेक्ट क्या है पंचायती राज सिस्टम को लाने का, सोचिए इसका भी। इस क्वेश्चन का आंसर देखो बी है, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन, लोगों के हाथ में पावर देना। और मैं आपको एक चीज दिखाऊं कैसे चीजें रिपीट होती हैं। इसमें देखो ऑप्शन में डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन है ना, ये 17 में पूछा, उसके बाद 15 में भी यही पूछा था। फंडामेंटल ऑब्जेक्ट क्या है पंचायती राज को लाने का, 1 एंड 3 आंसर है इसका, यानी सी हो जाएगा। तो इसमें भी डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन पूछा है और 17 में भी डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन पूछ लिया। तो रिपीट होती हैं थीम्स। वो वीडियो जो आप पूछ रहे थे कब आएगी, वो वीडियो की एडिटिंग चल रही है, मतलब कई सारे एंगल्स हैं ना कैमरा के, तो उनको सिंक्रोनाइज किया जा रहा है। तो एक दो दिन में वो वीडियो अपडेट हो जाएगी जो मैं आपको बता रहा था कि ऑफलाइन सेशन था। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। कल मिलते हैं फिर से एक नई एनर्जेटिक डिस्कशन के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you, thank you very much for discussion.